कि आज मैं मीडिया के मंच पर हूँ कि सवाल कि आपको बहुत प्रिय होते हैं और इसलिए कि मैं भी कुछ सवालों के साथ अपनी बात की शुरुआत करूगा कहते हैं जैसा संग वैसा रंग कुछ पल आपके साथ का संग है तो मुझे भी हादर लग भी है जैसे आपके सवालों में बहुत कुछ छिपा होता है वैसे ही मेरे सवालों में भी आपको सर्जिंग इंडिया के बहुत से उत्तर अपने आप मिल जाएंगे साथियों क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत इतनी जल्दी फाइव ट्रिलियन डॉलर एकानॉमिज के क्लब में स्तामिल होने की तरफ अपना कदम बढ़ा देगा क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि इस अप डूइंग बिजनेश की रैंकिंग में हंडेट फॉर्टी टू से सेविंटी सिवन पर आ जाएगा भारत तॉप फिप्टी में आने की और तेज गती से कदम रख रहा है क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में ऐसी ट्रेन में चलने वाले लोगों से जादा एर कंडिशन ट्रेन में चलने वाले से जादा लोग हवाई सफर करने लगेंगे हवाई जहाज में बैटे होंगे क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि रिक्षा चलाने वाला भी सब्जी वाला भी और चाय वाला भी बीम एप का इस्तेमाल करने लगेगा अपनी जिब में रूपे डेबिट कार रखकर अपना आत्मविस्वात बढ़ाएगा क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत इसका एविएशन सेक्टर इतना तेज आगे बढ़ेगा कि कंपनियों को एक हजार नए हवाई जहाज का ओर्डर देना पड़ेगा और आपको जानकर क्या हरा नहीं होगी हमारे देश में आजासी ते अब तक कुल सारेडे चार सो फोर हंड़ें फिप्टी हवाई जहाज अप्रेशनल है प्राइवेट हो पब्लिक हो सरकारी हो कुछ भी हो एक साल में एक हजार नए हवाई जहाज का ओर्डर यह बताता है क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत में नेशनल बॉटर वेज एक सच्चाई बन जाएगा कौलकाता से एक जहाज गंगा नदी पर चलेगा और बनारस तक सामान ले आएगा क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि हम भारत में ही बनी बीना इंजिन वाली एसी ट्रेन का परिक्षाण कर रहे होंगे जो एक सो असी किलोमीटर पती गंटा की रफ्तार पर दोड़ेगी क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि भारत एक बार एक बार में सो सेटलाइट छोड़ने का रिकॉर्ड बनाएगा और इतना ही नहीं गगन यान के लक्ष पर भी आज वो आगे बढ़ रहा है क्या चार साल पहले किसी ने सोचा था कि स्टार्ट अप की दुनिया से लेकर स्पॉर्ट की दुनिया में भारत की प्रतिष्टा इतनी जादा बढ़ जाएगी साथियों चार साल पहले ये भी किसी ने नहीं सोचा था कि एक दिन हेलीकॉप्टर गोटा लेका इतना बड़ा राज़दार क्रिश्चन मिशेल भारत में होगा सारी कडियां जोड रहा होगा चार साल पहले ये भी किसी ने नहीं सोचा था कि 1984 के सिख नवस्रमवार के दोस्टी कॉंग्रेस नेताओं को सजा मिलने लगेगी लोगों को इंसाफ मिलने लगेगा आखिर ये परिवर्तन क्यों आया देश वही है लोग वही है बिरोकसी वही है हमारे साधन वही है संसाधन भी वही है फिर इस परिवर्तन की बज़े क्या है